आज मैंने बनाई है ये जोर मेंट के जान। ये मैंने बहुत ही आशान तरीकी से बनाई दिया तो चलो इसे बनाना इस्टार्ट करते हैं आज मैं आपको इतना सुन्दर सा प्यारा सा डोर मार पना कर दिखाऊंगी जो बहुत ही आशान है बनाना तो चलिए उसके लिए देखो मैंने एक नोट लगा लिए और एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा अठारा मैंने इसमें 18 फंदे डाले हैं तो देखे एक एक दो तीन चार पांच छे छे फंदे डाले हैं क्योंकि हम तीन तीन करके गठ आएंगे तो छे बार में एक दो तीन चार पांच छे छे बार में ये मेरे फंदे गठ जाएंगे यानि ये इदर की साथ में हो जाएंगे तो अ सबसे पहले हमें कुछ नहीं करना, एक बाद इसी तरीके से पूरा बनाना है, बहुत आश्रा नहें से बनाना, आप इस टोरमेट को जरूल बनाए, मुझे प्यारी प्यारी कमेंट भी आती है, कि मैं ये वाली जिजान मैंने बना लिया, तो आपकी कमेंट पढ़के मुझे ब तो देखिए, अगर आप मेरे चैनल पे नीव हैं, ओम ज़ान के चैनल पे नीव हैं तो प्लीज, चैनल को सद्क्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्त तो शेयर करें, कमेंट करें, ताकि मुझे पता चलना चाहिए, आपको मेरी ये नीव वीडियो कैसी लगी, अभी मैंने इसमें कुछ भी नहीं किया शारे फंदे जैसे हम ने डाले थे वैसे ही बना दिये अब क्या करेंगे देखो एक फंदा याहां से बढ़ाएंगे देखो इस तरीके से एक फंदा मैंने इधर की साइट से बढ़ाया है और बनाते जाएंगे इधर की साइट में हमें कुछ भी नहीं करना ऐसे बनाते हुए जाएंगे और एक फंदा नहीं छोड़ेंगे दो फंदा नहीं छोड़ेंगे हम पूरे तीन फंदे छोड़ेंगे तो एक दो तीन चार अभी तो एक और वाकी है इस तरीके से देखो तो एक दो तीन तीन फंदे मैंने यहाँ पे छोड़ दिए हैं और फिर से हम बनाना शुरू करेंगे तो ऐते ही हम एक-एक करके तीन फंदे बढ़ा लेते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ क्या करना है एक बार मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ इसी तरीके से अंटा लगाकर हम अपना फंदा बढ़ाएंगे तो यह मैंने एक दो तीन फंदे बढ़ा लिए है अब इधर की साइट से मैंने नो फंदे एक दो करके छोड़ने है या सुरी तीन-तीन करके नो फंदे छोड़ने है दो दो करके भी आप छोड़ सकते हैं मगर ये वाली दिजान जो मैं बना रही हूँ वो नहीं आएगी देखिए एक बार में तीन फंदे छोड़ेते दूसरी बार में तीन तीसरी बार में तीन तो अब हम क्या करेंगे जैसे दर की साइट में जाएंगे तो देखिए मैंने इदर की साइट से ये तीन फंदे बढ़ा लिये हैं अब क्या करेंगे अब हम एक दो दो फंदे बनाएंगे क्योंकि आप हमें एक फंदा गठाना है एक फंदा मैंने गठा दिया इदर की साइट से जैसे हम तीन तीन फंदे छोड़ रहे थे उसी तरीके से तीन तीन फंदे छोड़ने हैं देखिए मैंने फिर से तीन फंदे छोड़ दिये साड़ी से बनाए या डुपट्टे से या मेकरम से या उन से आप किसी से भी बनाए वट साड़ी से बनाए तो एक एक इंची की पट्टियां करें बहुत सुन्दर डूर मैट बनके तयार होता है पट्टे से बनाए तो एक एक इंची की पट्टियां करें बहुत सुन्दर डूर मैट बनके तयार होता है फिर से हम डवल फंदा लेंगे क्योंकि हमें तीन फंदे गठाने है तो दूसरा फंदा फिर से गठा दिया मैंने और इधर की साइट में हमने जैसे फंदे छोड़ने थे वैसे ही छोड़ दिये हैं ऐसे ही थोड़ा सा एक फंदा और गठाएंगे देखिए यह मैंने दूसरा फंदा भी गठा दिया अब यह सारे फंदे हम इसी कलर से बनाते जाएंगे क्योंकि हमने तीन-तीन करके सभी फंदों को छोड़ दिया और यह हमारा पूरी कली बनके तैयार हो गई अब हम सारे फंदे इदर की साइट से ले जाएंगे बनाते हुए और उदर की साइट से हम यह वाला कलर लगाएंगे देखिए इस तरीके के कुछ जिन बनके तैयार होगी तो देखिए इसी तरीके से हम सर्फ कुछ नहीं कहना है, बहुत सिंपल तरीके से बनना है और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है देखिए तो एक कली बनके तैयार हो गई है अब हम दूसरी कली बनाने के लिए दूसरा कलर लगाएंगे ऐसे उस कलर को हम यहीं पर छोड़ देंगे और बनाना शुरू कर देंगे जैसे हमने इसके फंदे छोड़ेते तीन-तीन करके वैसे ही इस वाले कलर के छोड़ेंगे सेम सी यानि सेम जेजान बनाएंगे जैसे एक कली में है उसी तरीके से सबी कलियों में बनाएंगे सिर्फ अपना कलर चेंज करते हुए देखिए अब हम यहां से फिर से एक फंदा बढ़ाएंगे इस तरीके से तो थोड़ी सी धोचार कली में आपको बना कर दिखाती हूँ इसी तरीके से फिर आप अपने आप समझ जाएंगे कितना शुनर जूर मैट आई है कितनी शुनर यह जिन्यान बन के आ रही है इधर की साथ में हमने फिर से तीन फंदे छोड़ दी है देखिए एक दो तीन तो थोड़ा सा बना कर मैं आपको दिखाती हूँ इसी तरीके से तो देखिए मैंने एक दो तीन चार पांच पांच कलिया बनाई है यानि चार पूरी पूरी बनाई है एक मैंने आदी बनाई है आपको दिख रही होंगी बहुत ही आशान तरीके से इसी तरीके से जो मैंने आपको पहली कली बना कर दिखाई थी उसी तरीके से ऐसे ही बनाना है देखोई एकदम कैसा सुन्दर सा प्यार सी डोरमेट बनके तयार होगा अगर आप पूरा बनाएंगे तो मैंने ये आपको स्रिफ एक जिजान बना कर दिखाई है क्योंकि मैं चाहती हूँ छोटी सी बीडियो से आप बड़े से बड़ा डोरमेट बना लें अगर आप इसमें कई फंदे डालना चाहती है यानि इससे बड़ा बनाना चाहती है तो ऐसे ही फंदे डालने और अपने उसी इसाब से अगर ज़्यादा फंदे है तो 4-4 फंदे छोड़ें अगर उससे भी जादा हैं तो पांच पांच फंदे करके छोड़ें उसी हिसाब किसे अपने फंदे डालने और ऐसे ही तीन-तीन करके अपने ये वाले फंदे बढ़ाएं और अठाएं या पांच पांच यानि इसमें साच फंदों का बनाना चाहते हैं तो भी बन जाएगा पांच पांच फंदे आप छोड़ सकते हैं और कम तो देखिए मैंने एक दो तीन चार पांच पांच कलिया बनाई है यानि चार पूरी पूरी बनाई है एक मैंने आधी बनाई है आपको दिख रही होंगी बहुत ही आशान तरीके से इसी तरीके से जो मैंने आपको पहली कली बना कर दिखाई थी, उसी तरीके से ऐसे ही बनाना है. देखो एक दम कैसा सुन्दर सा फ्यार सी डोरमेट बनके तयार होगा अगर आप पूरा बनाएंगे तो मैंने आपको सरफ एक डिजान बना कर दिखाई है क्योंकि मैं चाहती हूँ छोटी सी वीडियो से आप बड़े से बड़ा डोरमेट बना लें अगर आप इसमें कई घ्रीर डाल लें और अपने इस अगर ज्यादा पंदे चोड़ में ऑगर उससे भी ज्यादा था तो पांच पांच पंदे करके चोड़ में उसी ह्यासापकिस से अपने फंदे डाल flexion करके अपने यह वाले फंद बढ़ाए और उतलैं या जाने चूछ सकते हैं आपु pada छोड़ सकते हैं उसी हम इसाप से अपने ङठाते जाएंगे दो धो यह इसमें मैंने 3-3 करके फंदे छोड़े हैं, आप इसमें 4-5-5 फंदे करके छोड़ सकते हैं, बहुत ही आशानी से बड़े से बड़ा जोर मैट और छोटे से छोटा बन जाता है, तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ अब ते के लिए आदे कृष्णा